Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे WORLD PHARMACIST DAY के बारे में। तो पच्चीस सितंबर को WORLD PHARMACIST DAY जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो पच्चीस सितंबर को ही विश्व फार्मासिस्ट दिवस क्यों मनाया जाता है वो हम जानेंगे आज के वीडियो के अंदर। तो Pharmacist के जिनको MEDICINE EXPERT कहा जाता है, तो उनको MEDICINE EXPERT क्यों कहते हैं? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Pharmacist जो है वो मेडिसिन्स के रिसर्च के रिलेटेड जुड़े हैं कि जब भी नई नई मेडिकेशंस और नई नई दवाइयाँ मार्केट के अंदर अवेलेबल होती है तो उनके पीछे जो कोई है तो वो है Pharmacist, कि उनके रिसर्च के साथ जुड़े हैं Pharmacist. रिसर्च होने के बाद वो मेडिसिन्स का प्रॉपर मैन्युफैक्चरिंग होता है। तो मैन्युफैक्चरिंग में भी Pharmacist जो है वो इन्वॉल्व होते हैं कि जिन्होंने फार्मेसी की पढ़ाई की हुई है, Pharmacist है और उनको प्रॉपर नॉलेज है मेडिसिन्स के बारे में। फिर वही मेडिसिन्स के मैन्युफैक्चरिंग के बाद उनका सप्लाई, फिर उनका अच्छे से डिस्ट्रीब्यूशन होना और डिस्ट्रीब्यूशन के बाद प्रॉपर नॉलेज ज़रूरी होता है वो मेडिकेशंस को पेशेंट तक पहुंचाने के लिए। तो ये सभी के अंदर इन्वॉल्व होते हैं Pharmacist. तो Pharmacist कौन है? तो जिसके पास डिग्री या फिर डिप्लोमा इन फार्मेसी का क्वालिफिकेशन है और ये एक क्वालिफाइड पर्सन है। फिर रजिस्टर Pharmacist भी उनको कहते हैं कि जिनका जो स्टेट फार्मेसी काउंसिल्स होते हैं उनके अंदर उनका रजिस्ट्रेशन होता है, साथों साथ उनके पास लाइसेंस भी है और नॉलेज भी है मेडिसिन्स को सेल करने का, उनको डिस्ट्रीब्यूट करने का और मैन्युफैक्चरिंग करने का उनके पास प्रॉपर नॉलेज है। तो WORLD PHARMACIST DAY के के दौरान आप ये बहुत सारे अलग अलग ये पोस्टर्स वगैरह देखेंगे कि Pharmacist को जो है वो सुपर ह्यूमन भी कहा जाता है, because कि वो बहुत सारे जो केमिकल्स होते हैं उनको एक लाइफ सेविंग ड्रग्स के अंदर जो है वो कन्वर्ट करते हैं और एक रीज़न माना जाता है उनको डॉक्टर्स के सक्सेस के पीछे। फिर कुछ ऐसे भी कहते हैं कि Pharmacist जो है वो लाइफ देते हैं मेडिसिन्स को, कि Pharmacist का जो काम है कि जो मेडिसिन्स को लाइफ देने का काम जो है वो Pharmacist का है। सो Pharmacist जो है वो काफ़ी प्राउड फील करते हैं, तो उन्हीं के लिए ये WORLD PHARMACIST DAY जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है twenty fifth SEPTEMBER को। तो मेन रोल क्या है Pharmacist के वो भी हम जानेंगे कि Pharmacist जो स्टडी करते हैं तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स वगैरह इन्वॉल्व होते हैं फार्मेसी की पढ़ाई के अंदर कि जिसकी प्रॉपर नॉलेज लेते हैं Pharmacist. तो Pharmacist सिर्फ जो है वे ऐसे मेडिसिन सेलर्स नहीं कहे जाते, बट वो एक प्रॉपर एक्सपर्ट है कि जो मेडिसिन्स के रिसर्च से लेकर उनके मैन्युफैक्चरिंग, सप्लाई, डिस्ट्रीब्यूशन सभी के अंदर जो है वो इन्वॉल्व है और प्रॉपर नॉलेज होता है उनके पास मेडिसिन्स के रिलेटेड। तो WORLD PHARMACIST DAY जो है वो twenty fifth September को जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है और ये एक स्पेशली ऐसा डे है कि जिसके दिन Pharmacist को जो है वो इनकरेज किया जाता है, उनकी एक्टिविटीज़ को प्रमोट किया जाता है और प्रॉपर लोगों तो को भी पता चले कि Pharmacist के रोल वगैरह क्या होते हैं। एंड अक्रॉस the world ये WORLD PHARMACIST DAY जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है कि जिससे एक अवेयरनेस फैलाई जाए कि प्रॉपर मेडिसिन्स का जो है वो यूज़ हो और लोग जो है वो Pharmacist को अच्छे से समझें। तो Pharmacist के हम रोल समझे तो Pharmacist क्या करते हैं, तो मेडिसिन्स के मैन्युफैक्चरिंग हो गई, उनका सप्लाई हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। उसके बाद जब वो मेडिकेशन किसी पेशेंट को देनी है तो Pharmacist क्या करते हैं, कोई राइट मेडिकेशन को राइट पेशेंट को पहुंचाते हैं और राइट टाइम को पहुंचाने का उनका रोल है। राइट डोज मतलब कि कितने डोज में वो दवाइयाँ चाहिए और बिना किसी डिले किए पेशेंट को जो है वो दवाइयाँ पहुंचाते हैं कि जो राइट्स कहे जाते हैं कि एक तो करेक्ट मेडिकेशन, उसके बाद उसका correct dose, correct patient, correct time और बिना किसी डिले के मतलब कि बिना किसी देरी के वो मेडिकेशंस पेशेंट तक पहुंचाने का रोल है। और साथों साथ ऐसे मेडिकेशंस पहुंचाने हैं पेशेंट तक कि जो सेफ होते हैं और साथों साथ इफ़ेक्टिव भी होते हैं। तो ये काम जो है वो मेन Pharmacist का कि जिसको रोल ऑफ Pharmacist कहा जाता है एंड ऐसे डोजेस फॉर्म की जो पेशेंट के लिए सूटेबल भी हो। तो Pharmacist की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज समझे कि जो हॉस्पिटल्स के अंदर है तो वो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं ड्रग्स के मॉनिटरिंग के लिए और साथ ही साथ उनके सप्लाई के लिए एंड प्रॉपर वो मेडिकेशंस के परचेसिंग, उनके मैन्युफैक्चरिंग, फिर डिस्पेंसिंग के लिए और प्रॉपर उनके क्वालिटी टेस्टिंग के लिए, मेडिकेशन के स्टॉक रेगुलरली मेंटेन करने के लिए Pharmacist का जो है वो इन्वॉल्व होता है। तो ये सभी एक्टिविटीज़ के लिए अवेयरनेस फैलाने के लिए, उनकी एक्टिविटीज़ को प्रमोट करने के लिए, इनकरेज करने के लिए WORLD PHARMACIST DAY जो है वो हर साल twenty fifth September को ग्लोबली मनाया जाता है। मतलब कि वर्ल्ड वाइड twenty fifth September को हर साल जो है वो WORLD PHARMACIST DAY celebrate किया जाता है कि जो एक अवेयरनेस फैलानी ज़रूरी होती है कि प्रोफेशंस के रिलेटेड, तो ये इम्पोर्टेंट है कि जो रोल है Pharmacist का कि लाइफ जो इम्प्रूव होती है या फिर जो हेल्थ इम्प्रूव होती है किसी भी पर्सन की, कि अगर हेल्थ अच्छी होगी तो लाइफ भी इम्प्रूव होगा। तो जो रोल है Pharmacist का इसके रिलेटेड के मेडिसिन्स जो प्रॉपर प्रोवाइड करते हैं उनके रिलेटेड नॉलेज भी है, और उनके रिलेटेड रिसर्च से जुड़े हैं, मैन्युफैक्चरिंग से जुड़े हैं, तो उनको प्रॉपर इंकरेज करने के लिए और ये प्रोफेशन के अवेयरनेस के लिए World pharmacist day जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो World pharmacist day एक इनिशिएटिव है एफ I P का, कि एफ I P का फुल फॉर्म हम देखें तो वो है इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन, कि इन्होंने सजेशन दिया कि ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को World pharmacist day जो है वो मनाया जाए। और ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर ही डेट इसलिए ले गई because जो एफ I P था उसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को नाइनटीन ट्वेल्व के अंदर। तो जो तुर्किश मेंबर थे एफ I P के, उन्होंने ये डेट जो है वो सजेस्ट की। और जो इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन जो कहा जाता है एफ I P, तो उसका जो एस्टेब्लिशमेंट का जो डे था उसी दिन को World pharmacist day के तौर पे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो दो हज़ार नौ में जब काउंसिल की मीटिंग हुई एफ I P की इस्तांबुल के अंदर, तुर्की के अंदर, तो उस वक्त जो तुर्किश Pharmacist थे उन्होंने ये डे जो है वो सजेस्ट किया और उसी दिन से World pharmacist day जो है वो हर साल जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को। एफ I P के बारे में हम जाने तो एफ I P के अंदर ग्लोबली चार मिलियन या फिर उससे भी ज़्यादा Pharmacist और फार्मास्यूटिकल साइंटिस्ट उसके अंदर जुड़े हैं और ये जो वर्ल्ड की जो हेल्थ है उसके रिलेटेड जो है वो हमेशा काम करते रहते हैं कि जो जो भी ज़रूरत होती है हेल्थ रिलेटेड, उसके रिलेटेड रिसर्च, फिर जो भी कोई नई मेडिसिन्स के रिलेटेड रिसर्च होते हैं, सभी के अंदर उनका इन्वॉल्वमेंट होता है। एंड ये एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। एफ I के बारे में और जाने एफ I P के बारे में तो उनका एब्रीवेशन से एफ I P बनता है कि इसको इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन कहा जाता है। उनका जो मोटो है वो है कि एडवांसिंग फार्मेसी वर्ल्ड वाइड, कि फार्मेसी का जो वर्ल्ड वाइड प्रॉपर प्रमोशन हो, सभी लोग Pharmacist को भी जाने एंड फार्मेसी के जो प्रोफेशन के प्रति प्रॉपर अवेयरनेस लाने के लिए वो हमेशा अपने प्रयास करते हैं। फॉर्मेशन हुआ twenty fifth September nineteen twelve को। उनका हेडक्वार्टर से the Hague शहर नीदरलैंड के अंदर और उनकी वेबसाइट है W W W dot F I P dot O R G. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एफ I P का जो हेडक्वार्टर है नीदरलैंड के अंदर, तो यहाँ पे आप उसका बिल्डिंग देख रहे हो और यहाँ पे आप लिखा हुआ देख सकते हैं एफ I P. तो expert lecture by Amar sir, B Pharm M Pharm in pharmaceutics, P H D pursuing, founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए बेल आइकॉन।